नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Viplav Stocks में। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे Goa Carbon Ltd के बारे में। इस Stock की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं, तो बने रहेगा मेरे इस वीडियो के साथ। आपको बता दो, नाम से ही पता चल रहा है Goa Carbon यानी कार्बन से रिलेटेड प्रोडक्ट बनाती है कंपनी। तो चलिए सबसे पहले इसके Valuation देखते हैं। तो Valuation में तीन सौ सड़सठ करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन आप देख सकते हो। दस का फेस वैल्यू है, बारह दशमलव चौंसठ का ई पी एस है, इकतीस दशमलव अठहत्तर का पी है और सेक्टर पी सोलह दशमलव अस्सी का सेक्टर पी है। Dividend यील्ड परसेंटेज डैश है, अभी अवेलेबल नहीं है। तो ओवरऑल Valuation देखा जाए तो ठीक ठाक ही है, उतना अच्छा नज़र नहीं आ रहा Valuation. इसके चलेंगे इसके Shareholding pattern पे। तो Shareholding pattern पे जाने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप अगर share market and stock market में नए हो और अभी तक आपने अपना Demat Account ओपन नहीं करवाया हो तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, उस लिंक पे क्लिक करके आप अपना Demat Account ओपन करवा सकते हो। विदाउट Demat Account आप share market and stock market में इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते, तो अपना Demat Account ओपन करवाने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक जरूर चेक करें। तो चलिए अब आते हैं वीडियो में। तो इसके बाद चलेंगे Shareholding pattern पे। तो Shareholding pattern में आप देख सकते हो सितंबर 2021 का डेटा अवेलेबल है। तो सबसे पहले प्रमोटर्स की होल्डिंग देखते हैं। तो प्रमोटर्स उनसठ दशमलव बहत्तर परसेंट शेयर प्रमोटर्स के पास है। प्लस देखते हो तो प्लस आपको बता दो प्रमोटर्स ने अपना एक भी शेयर गिरवी नहीं रखा, इसलिए प्लस शेयर भी जीरो जीरो है, तो ये पॉजिटिव पॉइंट है। और जो इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर है, फॉरेन इन्वेस्टर, इनकी जो होल्डिंग है आप देख सकते हो इनकी होल्डिंग जीरो है, इन्होंने कोई इन्वेस्टमेंट नहीं किया है। दूसरे important investor mutual fund company, इनकी भी होल्डिंग जीरो, इन्होंने भी कोई इन्वेस्टमेंट नहीं किया। और अदर्स आप देख सकते हो चालीस दशमलव सत्ताईस परसेंट शेयर अदर्स के पास है। तो पूरा Shareholding pattern है। तो ओवरऑल Shareholding pattern देखा जाए मेजोरिटी ऑफ शेयर होल्डर जो प्रमोटर्स, यानी प्रमोटर्स का सबसे ज़्यादा शेयर है और प्लस शेयर जीरो जीरो, तो ये पॉजिटिव पॉइंट है। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर है, फॉरेन इन्वेस्टर और म्यूचुअल फंड कंपनीज, इसमें से इस, इस Stock में किसी ने भी इन्वेस्टमेंट नहीं किया है, तो एक मामले से नेगेटिव पॉइंट माना जा सकता है। तो ओवरऑल Shareholding pattern को भी फिर ठीक ठाक ही मानेंगे। इसके चलिए चलते इसके लास्ट थ्री क्वार्टर का जो रिजल्ट था, रिजल्ट मैं आप लोग दिखा देता हूँ। तो लास्ट थ्री क्वार्टर के रिजल्ट में सितंबर 2021, जून 2021 और मार्च 2021 का डेटा अवेलेबल है। तो सबसे पहले सेल्स देखते हैं। तो सेल्स मार्च 2021 में 127 करोड़ का सेल्स था, वही जून 2021 में 124 करोड़ का सेल्स था। तो मार्च से जून में सेल्स आप देख सकते हो डिक्रीज हुआ था, यानी कम हुआ था। और सितंबर 2021 का जो सेल्स था 150 करोड़ का सेल्स था, तो ये इंक्रीज हुआ है, यानी लास्ट क्वार्टर का सेल्स उससे पहले वाले दोनों क्वार्टर से इंक्रीज हुआ है। नेट प्रॉफिट देखते हैं सबसे नीचे सबसे बॉटम में, तो नेट प्रॉफिट मार्च 2021 में 6 करोड़ का नेट प्रॉफिट था, वही जून 2021 में जीरो था नेट प्रॉफिट, नई कंपनी को प्रॉफिट हुआ था, नई कंपनी को लॉस हुआ था। और सितंबर 2021 का जो नेट प्रॉफिट वो भी 6 करोड़ का ही नेट प्रॉफिट है। तो आप देख सकते हो जो नेट प्रॉफिट वो कंपनी का जो लास्ट क्वार्टर का नेट प्रॉफिट वो मार्च, मार्च के इक्वल रहा, लेकिन जून से इंक्रीज हुआ। तो सेल्स अब मार्च से ज़्यादा था सितंबर का, लेकिन नेट प्रॉफिट इक्वल रहा, तो इस बारे में कंपनी को जरूर एनालिसिस करना चाहिए।
इसका तो इसका Balance Sheet के ऊपर चलते हैं तो Balance Sheet में मार्च 2021 और मार्च 2020 का डाटा वाला है। तो सबसे पहले टोटल शेयर कैपिटल देखते तो टोटल शेयर कैपिटल दोनों ईयर में सेम है, नौ दशमलव पंद्रह करोड़ का टोटल शेयर कैपिटल है दोनों ईयर में। नेटवर्थ की बात करें तो नेटवर्थ मार्च 2020 में उनासी दशमलव जीरो आठ करोड़ का नेटवर्थ था, वही मार्च 2021 में छिहत्तर दशमलव उन्नीस करोड़ का नेटवर्थ है। टोटल डेट देखते हैं नहीं कंपनी को और कर्जा कितना है, तो टोटल डेट मार्च 2020 में तीन दशमलव उनहत्तर करोड़ का टोटल डेट था, यानी कर्जा था। वही मार्च 2021 में आके आप देख सकते हो तीस दशमलव चौरानवे करोड़ का कर्जा हो गया, यानी कंपनी का जो टोटल डेट है कर्जा है वो इंक्रीज हो रहा है, यानी बढ़ रहा है। तो इस बारे में कंपनी को जरूर ध्यान देना चाहिए कि कंपनी को और कर्जा बढ़ रहा है उसको रिड्यूस कैसे किया जाए, कम कैसे किया जाए। क्योंकि कंपनी को जितना कर्जा बढ़ता है कंपनी को उतना पैसा लगाना पड़ेगा अपना कर्जा क्लियर करने में। इसके चलिए चलते हैं इसका Chart के ऊपर। तो Chart में आपको बता दूं कि आज तीस दिसंबर है और आज का मार्केट अभी क्लोज हो चुका है। तो आज स्टॉक चार सौ एक रुपये पचहत्तर पैसे पे क्लोज हुआ है, छियासठ रुपये पचानवे पैसे ऊपर जाके बंद हुआ, बीस परसेंट का जिस स्टॉक ने जंप लगाया, यानी ट्वेंटी परसेंट आज स्टॉक ऊपर जाके क्लोज हुआ है। बात करेंगे पिछले पाँच दिन के परफॉर्मेंस के, तो पिछले पाँच दिन में पॉजिटिव रिटर्न दिया है, twenty five point five seven percent का पॉजिटिव रिटर्न पिछले पाँच दिन में दिया है, यानी पच्चीस दशमलव सत्तावन परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया पिछले पाँच दिन में। और इक्यासी रुपये अस्सी पैसे पिछले पाँच दिन में स्टॉक ऊपर गया है। पिछले एक महीने की बात करें तो पॉजिटिव रिटर्न है twenty one point zero five percent का पॉजिटिव रिटर्न पिछले एक महीने का है, यानी इक्कीस दशमलव जीरो पाँच परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया पिछले एक महीने में। और उनहत्तर रुपये पचासी पैसे पिछले एक महीने में स्टॉक ऊपर गया है। पिछले छः महीने की बात करें तो पिछले छः महीने का भी पॉजिटिव रिटर्न दिख रहा है, लेकिन, लेकिन आप इसको फ्लैट मान के भी चल सकते हो कि जो रिटर्न वो काफ़ी कम है। Zero point thirty one percent का पॉजिटिव रिटर्न है, जीरो दशमलव इकतीस परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिखा रहा है, फ्लैट ही स्टॉक पिछले छः महीने से एक रुपये पच्चीस पैसे स्टॉक ऊपर गया है। ईयर टिल डेट की बात करें एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस लेकर अब तक तो forty five point eighty percent का पॉजिटिव रिटर्न है, यानी पैंतालीस दशमलव अस्सी परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न ईयर टिल डेट का है। और एक सौ छब्बीस रुपये बीस पैसे ईयर टिल डेट मैंने एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से लेकर अब तक स्टॉक ऊपर गया है। पिछले एक साल की बात करें तो पिछले एक साल का भी पॉजिटिव रिटर्न है, forty seven point nine seven percent का पॉजिटिव रिटर्न पिछले एक साल का है, यानी सैंतालीस दशमलव सत्तानवे परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है। ईयर टिल डेट का डेटा और पिछले एक साल का डेटा लगभग सेम ही होगा, क्योंकि आपको बता दूँ ईयर टिल डेट ने एक साल दिसंबर चला, लास्ट चला, इस वजह से एक साल का डेटा भी सेम ही होगा। सैंतालीस दशमलव सत्तानवे परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है। और एक सौ तीस रुपये पच्चीस पैसे ईयर टिल डेट मैंने एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस लेकर अब तक स्टॉक ऊपर गया है। पिछले पाँच साल की बात करें तो पिछले पाँच साल का भी पॉजिटिव रिटर्न है, two fifty nine point three eight three percent का पॉजिटिव रिटर्न पिछले पाँच साल का है, यानी दो सौ उनसठ दशमलव तिरासी परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है पिछले पाँच साल का। और दो सौ नब्बे रुपये दस पैसे पिछले पाँच साल में स्टॉक ऊपर गया है।
मैक्सिमम Chart की बात करें, लॉन्ग टर्म की बात करें तो लॉन्ग टर्म में भी आप दोस्तों ठीक ठाक रिटर्न है, उतना अच्छा नहीं। 2007 से 2021 तक का डेटा लगभग 14 साल होते हैं Stock को लिस्ट हुए, तो 14 साल में आप देख सकते हो six eighty point eight six percent का पॉजिटिव रिटर्न है, यानी छः सौ अस्सी दशमलव छियासी परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है। ठीक ठाक है 14 साल में, उतना भी ज़बरदस्त या मल्टी महा Multibagger Return नहीं है। तीन सौ पचास रुपये तीस परसेंट चौदह साल में Stock ऊपर गया है। Chart पैटर्न आप दोस्तों लिस्ट होने के बाद एक ही लेवल पे काफ़ी दिनों तक ट्रेड किया, काफ़ी सालों तक ट्रेड किया। फिर यहाँ आके आप देख सकते हो 2016-17 के बाद से 16-17 में Stock एक झटके में काफ़ी ऊपर चला गया था। फिर उसी एक झटके में आप देख सकते हो नीचे आ गया 2020 में और अभी थोड़ा सा ऊपर गया Stock. तो वॉलेटाइल रहा आप देख सकते हो Stock, इस वजह से रिस्केबल भी थोड़ा बहुत बन जाता है। इसका चलिए चलते हैं एनएसई का ऑफिशियल वेबसाइट पे, बाकी जानकारी वहाँ पे देता हूँ। तो यहाँ का जो डेटा है इसको मैं रिफ्रेश कर देता हूँ ताकि लेटेस्ट डेटा आ जाए। देखिए तो मैंने रिफ्रेश कर दिया और तीस दिसंबर लगभग चार बजे तक का डेटा, क्लोजिंग प्राइस बता ही चुका हूँ, चार सौ एक रुपये पचहत्तर पैसे पे क्लोज हुआ। प्रीवियस क्लोज था तीन सौ चौंतीस रुपये अस्सी पैसे का था। आज ओपन जो आप देख सकते हो Stock हुआ था तीन सौ छत्तीस रुपये तीस पैसे पे हुआ था। और आज का हाई जो लगा था चार सौ एक रुपये पचहत्तर पैसे का लगा था, लो जो लगा था तीन सौ तैंतीस रुपये दस पैसे का। और क्लोज एडजस्ट प्राइस आप देख सकते हो अभी है नहीं क्योंकि आया नहीं है। बात करेंगे fifty two high fifty two low की, तो फिफ्टी टू हाई आपको ग्रीन कलर में दिख रहा होगा जो कि चार सौ तिरासी रुपये पचासी पैसे का है। पाँच अगस्त दो हज़ार इक्कीस को फिफ्टी टू वीक हाई लगा था। फिफ्टी टू वीक लो की बात करें दो सौ चौंतीस रुपये तीस पैसे का है जो कि एक फरवरी दो हज़ार इक्कीस को लगा था। सिक्योरिटी वाइज Delivery पोजीशन देखते हैं, Delivery डेटा देखते हैं, कंपनी के जो Delivery डेटा वो क्या है आप देख सकते हो। तीस दिसंबर यानी आज का चार बजे तक का डेटा अवेलेबल है। तो चार बजे तक टोटल क्वांटिटी जो ट्रेड हुआ आज three lakh ninety three thousand eighty seven quantity की टोटल ट्रेडिंग हुई है, यानी तीन लाख तिरानवे हज़ार सत्तासी क्वांटिटी की टोटल ट्रेडिंग हुई है। और इसमें जो डिलीवरेबल क्वांटिटी है one lakh twenty seven thousand three hundred thirty three quantity की टोटल Delivery हुई है, यानी एक लाख सत्ताईस हज़ार तीन सौ तैंतीस क्वान्टिटी की टोटल Delivery हुई है। और percentage of delivery quantity thirty two point three nine यानी बत्तीस दशमलव उनतालीस परसेंट की Delivery तो अच्छी मानी जाएगी। ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा की Delivery अच्छी मानी जाती है तो उससे ज़्यादा ही Delivery हुई तो काफ़ी अच्छी बात है। इसके बाद बात करते हैं इसने जो Dividend दिया है वो कब दिया, कितना दिया, ये भी मैं आप लोग बता देता हूँ। तो आप देख सकते हैं इसने जो लास्ट Dividend दिया वो नौ जुलाई 2018 को Dividend दिया था, जो कि दस रुपये पर शेयर का Dividend था। और 16 जनवरी 2018 को पाँच रुपये पर शेयर Dividend दिया था। तो ये थे इसने जो लास्ट दो Dividend दिए थे वो कब दिए थे, कितना दिए थे बता चुका हूँ। बहुत पहले Dividend दिए थे, उसके बाद से अभी Dividend दिया नहीं है 2018 के बाद से। तो इसी Stock के बारे में जितनी भी जानकारी मेरे पास थी मैंने आप लोगों को दे दिया। लास्ट में डिसीजन आपको लेना है कि आपको Stock में इन्वेस्टमेंट करना है, Stock को इग्नोर करना है। लास्ट में आप लोग से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। ऐसे Stock Market से रिलेटेड हम वीडियो लाते रहते हैं, तो प्लीज अपने सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। अगर आपको कोई क्वेरी तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकता हूँ, आपका जरूर रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। आपका कोई सजेशन आप चैनल को लेकर कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। एंड I hope request करूँगा सब्सक्राइब कर दो, इसलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मिलता है अगले वीडियो में। जय हिंद।